नमस्कार दोस्तों, आप सभी को 15 अगस्त की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये देखिए, ये मैं आज देखिए कितना एक्साइटेड लग रहा हूँ, क्योंकि आज 15 अगस्त है और साथ में आज ही मेरे नए चैनल का जन्म भी हुआ है, जिसका के नाम है Sameer's Home Vlog. तो दोस्तों, आज से हम एक नई सीरीज़ स्टार्ट कर रहे हैं और इसमें हम जनरल टॉपिक्स पर बात करेंगे और अपन आपस में डिस्कशन भी करेंगे, ठीक है। तो बने रहिए मेरे चैनल पर और देखिए फिर इसमें आगे क्या-क्या होता है। ओके, चलिए शुरू करते हैं। तो इस चैनल का नाम Sameer's Home Vlog क्यों है? क्योंकि समीर मेरा नाम है और ये मेरा घर है और मैं इसे ये पहला व्लॉग का वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, मेरा एक और चैनल है समीर्स होमवर्क, आप उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद उसे, उसके आगे बेल आइकॉन होगा, उसे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल जाए, ठीक है। और इस वीडियो को शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, क्योंकि उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, ये समझ में आता है कि आप लोग वीडियो पसंद कर रहे हैं। ओके, चलिए आज हम बात करते हैं मन की। अच्छा, मैंने ये व्लॉग क्यों बनाया? ये व्लॉग मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि कई, मेरी एज 36 ईयर्स है, तो बहुत सारे मेरे ऐसे छोटे भाई बहन हैं जिन्हें मुझे लगता है कि मेरे पास थोड़ा सा, थोड़ा सा नॉलेज है, मैं उनके साथ शेयर करूं तो उन्हें कहीं पे उस नॉलेज से हेल्प मिल सकती है। इस वजह से मैंने ये वीडियो बनाना स्टार्ट किया है। चलिए अब शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो मन, मन क्या होता है? मन एक एग्जाम्पल के तौर पे कई बार मेरे को लगता है कि एक, एक बॉल की तरह है। ये बॉल किसी भी दिशा में घूमती है, एकदम सीधा भी घूम जाती है, उल्टा भी घूम जाती है, ऐसा ऐसा भी घूम जाती है, एकदम से, मतलब इसमें कई तरह के विचार आते हैं बहुत सारे। हर 2 सेकंड में हमें एक नया विचार आता है, हम ये कर लें, हम वो कर लें। तो हमारा कभी कर ये करने का मन करता है, कभी वो करने का मन करता है, हम करते भी हैं, कभी हमें फ़ायदा होता है, कभी नुकसान होता है। अच्छा, कई चीज़ें हम करने के बारे में सोचते हैं लेकिन हम कर नहीं पाते कि अरे हमने सोचा तो ज़रूर कि हम गिटार बजाना सीखेंगे, लेकिन हम 2-4 दिन करते हैं फिर छोड़ देते हैं। हम सोचते हैं हम जिम जाएंगे और कुछ दिन जाते हैं, एक आध महीने, 2 महीने, फिर छोड़ देते हैं। क्या करें यार, करना तो है लेकिन नहीं कर पा रहे, डिस्ट्रैक्ट हो गए। पहले बड़ा मन था, पहले बड़े मोटिवेटेड थे कि नहीं हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, फिर अचानक से क्या हो जाता है, ये मन है ना हमारा, ये टिकता नहीं है, ये अलग अलग सब्जेक्ट ढूंढता है, जहाँ इसको अच्छा लगता है बस ये वहाँ रमता है। उसको ये अच्छा लगेगा वो ये करेगा, उसको वो अच्छा लगेगा वो करेगा, ठीक है, डजेंट मैटर, कोई बात नहीं। तो इससे कैसे निपटा जाए, मैं आपको बताता हूँ इससे निपटने का बहुत सरल तरीका। देखिए, आपको कुछ भी करना हो, सबसे पहले आप उस काम को सिर्फ एक बार करिए दिन में, सिर्फ एक बार।
मान लीजिए कि आपको ड्राइंग करना पसंद है, ठीक है, और आप अच्छे आर्टिस्ट बनना चाहते हैं, एक आ, बहुत अच्छा पेंटर बनना चाहते हैं, तो आप क्या करिए कि एक अपनी बेहतरीन कॉपी खरीद लीजिए। और कॉपी नहीं भी खरीदना हो, घर पे ही, घर पे ही, हाँ, घर पे रफ़ कॉपी में आप जस्ट लाइक this, एक ये रफ़ कॉपी है, इस रफ रफ़ कॉपी ले लीजिए, एक पेन ले लीजिए, पेंसिल जो भी आप चाहें, और आप सिर्फ एक लाइन बना दो, बस सिर्फ एक लाइन बस, कि भैया मेरे को तो इतना ही आता है, मैं तो इतना ही कर पाऊँगा, इससे ज़्यादा मैं कर ही नहीं सकता, इतनी ही ये समझ लीजिए मैंने ये बना दिया, एस बना दिया मैंने मेरे नाम का एस, शायद दिख रहा होगा, ये उल्टा हो जाता है कैमरे के, कैमरे के सॉरी मोबाइल के कैमरे के कारण उल्टा हो जाता है, ऐसे ही बना लेकिन ये तो इस तरह से कोई भी बस जो भी करना है एक बार कर दो, बस हो गया, भूल जाओ। फिर फिर क्या करो, फिर दूसरे दिन फिर एक बार करो, तीसरे दिन फिर एक बार करो, फिर एक बार, फिर एक हफ्ते तक एक बार करो। ऐसे करते करते आप एक हफ्ते के बाद दो बार करो, दो बार करो, दो बार करो, दो बार करो। एक्चुअली होता क्या है कि हमारा जो मन है ना, ये बहुत बहुत रिजिड, बहुत ज़िद्दी होता है, ये लगता नहीं है आसानी से किसी चीज़ के पीछे, और एक बार लग गया यदि तो फिर उस चीज़ को छोड़ता नहीं है। आप ध्यान दीजिए, आपका जिस काम में मन लगता है, मान लीजिए आपकी गर्लफ्रेंड है, उससे आपका बात करने में मन लगता है, वहाँ तो आप ऐसी बात करोगे बिल्कुल, ओ डार्लिंग, जानम, जानो, ये वो, सारी रात आप बात करते हो, क्योंकि आपका मन लग रहा है ना वहाँ पे। गलत नहीं है भाई, एज है, ऐसे ही होता है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, करो बात, ठीक है, वहाँ मन लग रहा है आपका, आप बिल्कुल लगे हो दिन रात से बात करने में। लेकिन आपसे कोई बोल दे बेटा पढ़ाई कर लो, बेटा ये कर लो, बेटा वो कर लो, नहीं नहीं नहीं, ये अपने बस की बात नहीं है, थोड़ी देर किया हटा उसको, ठीक है, कोई बात नहीं। तो सबसे पहले आप ये चीज़ ढूंढिए कि आपका मन कहाँ लग रहा है। जिस भी चीज़ में आपका मन लगता है उसमें पूरा मन लगाइए और अपने पसंद का वही काम करिए जिसमें आपका पूरा मन लग रहा है, उससे काम करना बहुत सरल हो जाता है। तो सब आपको मन के ऊपर कैसे काम करते हैं, देखिए, मान लीजिए कि एक खेत है, जब आप एक बार कोई काम करते हो तो उसमें एक ऐसी एक लाइन बन जाती है हल्की सी, फिर आपने दूसरी बार काम किया, फिर एक गहरी लाइन बन गई, तीसरी बार और गहरी और गहरी, ऐसे ग्रूव उसमें बनती जा रही हैं। तो जब आप कोई चीज़ लगातार लगातार करते हो ना, तो वो चीज़ पक्की होती जाती है, पक्की होती जाती है। तो यही है अपने मन को कॉन्कर करने का तरीका, उसे जीतने का तरीका। कोई भी काम आपको करना, आप करना चाहते हो तो उसे आप बार बार करें, पहले एक बार करके छोड़ दो बस, हो सकता है आप दो चार दिन ना करो, नहीं करना, एक बार भी किया फिर नहीं कर रहे, कोई बात नहीं, एक बार करके छोड़ दो, लेकिन एक संकल्प बना लो कि मेरे को करना है।
मैं हफ्ते में एक बार करूँगा। ठीक है, हफ्ते में एक बार करो आप। आपको एक्सरसाइज करने का मन है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं है, कोई बात नहीं, आप सिर्फ हफ्ते में पाँच मिनट एक्सरसाइज करो डेली। अरे हम बोलते हैं पाँच मिनट भी मत करो, एक दिन में सिर्फ एक मिनट ही कर लो, बस इतना काफ़ी है। इस तरह से आप उसको बढ़ाते जाएं, बढ़ाते जाएं, आपको डेफिनेटली रिजल्ट मिलेंगे कुछ दिनों के बाद। लेकिन आपको वो शुरू में कुछ दिन लगातार करना पड़ेगा। सिर्फ छोटा सा करो, इतना सा, इतना सा बिल्कुल, उसके बाद आगे बिल्कुल मत करो, और आप डेफिनेटली देखिएगा कुछ दिन में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो बस दोस्तों आज इतना ही था, और मैं लगभग शायद रोज़ आने की कोशिश करूँगा और अपन बात करेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको मालूम ही है क्या करना है, और फिर मिलते हैं अपन। अभी तो बहुत बातें करेंगे, बहुत कुछ शेयर करेंगे आपसे, ठीक है। नमस्कार, thank you.